प्रश्न पाँच, भाग दें और भागफल तथा शून्य शेष को लिखें। प्रश्न पाँच का छठा अभी हल करेंगे, जो कि है छः एक्स का घात पाँच प्लस चार एक्स का घात चार माइनस सत्ताईस एक्स का घात तीन माइनस सात एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स माइनस छः को किससे भाग देना है, तो देना है दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन से, यानी दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन से इसको भाग देना है। तो दोनों को कोष्टक में ले लेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सत दो एक्स का घात तीन माइनस दो एक्स का घात दो माइनस तीन से किसको भाग देना है, तो छः एक्स का घात पाँच प्लस चार एक्स का घात चार माइनस सत्ताईस एक्स का घात तीन माइनस सात एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स माइनस छः को भाग देना है। तो दो एक्स स्क्वायर माइनस तीन से इसको भाग देंगे। अब इधर जगह नहीं है तो हम ऊपर इसका भागफल लिख देंगे, ठीक है। देखिए इधर जगह नहीं है, पेज ख़त्म हो गया है, तो यहाँ पे ऊपर में भागफल लिख देंगे। तो दो से छः कितना बार में लगेगा, तीन बार में, तो यहाँ पे तीन लिखेंगे। अब यहाँ पे x का घात दो है, यहाँ पे x का घात पाँच है, तो x का घात दो में कि और कितना x चाहिए, तो x का घात पाँच हो जाएगा, यानी x का घात तीन लिखेंगे। तो x का घात दो में x का घात तीन को गुना करेंगे तो कितना आएगा, x का घात पाँच। तो तीन एक्स का घात तीन से हम इसको लगा लेंगे सबसे पहले, छः एक्स का घात पाँच आ जाएगा गुना करने पे। तो दो एक्स का घात दो से छः एक्स का घात पाँच कितना बार में लगेगा, तीन एक्स का घात तीन से। अब तीन एक्स का घात तीन को माइनस तीन से गुना करेंगे तो तीन तिहाई नौ, यानी माइनस नौ। तो देखिए तीन तीन एक्स का घात तीन से तीन को गुना करेंगे, ठीक है, माइनस तीन को, तो कितना होगा, माइनस नौ एक्स का घात तीन। तो एक्स का घात तीन कहाँ पे है, यहाँ पे लिखेंगे, तो माइनस नौ एक्स का घात तीन।
तो गुना करने पे कितना आया, एक्स का घात तीन आया। देखिए माइनस तीन गुना तीन क्या हुआ, माइनस नौ और एक्स का घात तीन, तो एक्स का घात तीन के नीचे लिखेंगे। अब इसको घटाएंगे तो प्लस में है तो माइनस हो जाएगा, क्योंकि घटा रहे हैं, माइनस में है तो प्लस हो जाएगा। तो छः एक्स का घात पाँच प्लस में है और यह है माइनस छः एक्स का घात पाँच, तो ये दोनों शून्य आ जाएगा घटाने पे। अब इसको उतार देंगे, चार एक्स का घात चार, चार एक्स का घात चार को यहाँ पे उतार देंगे और माइनस सत्ताईस एक्स का घात तीन और ये हो गया प्लस, देखिए चिन्ह बदल गया था तो प्लस नौ एक्स का घात तीन, तो सत एक सत्ताईस जो है माइनस में है, नौ प्लस में है, तो घटाएंगे तो सत्ताईस में से नौ जाएगा तो अठारह, तो लिख लेंगे अठारह एक्स का घात तीन। अब सत्ताईस नौ से बड़ा है और बड़ा संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह देंगे, तो माइनस अठारह एक्स का घात तीन। अब क्या करेंगे, दो एक्स का घात दो से चार एक्स का घात चार को लगाएंगे, ठीक है। तो कितना बार में लगेगा, देखिए दो दूना चार होता है, यानी दो बार में, तो यहाँ पे दो लिख देंगे। अब यहाँ पे एक्स का घात दो है, यहाँ पे एक्स का घात चार है, तो एक्स का घात दो और चाहिए, तो यहाँ पे एक्स का घात दो लिखेंगे, यानी दो एक्स का घात दो से दो एक्स का घात दो को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, चार एक्स का घात चार, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देंगे चार एक्स का घात चार। अब दो एक्स का घात दो से माइनस तीन को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस छः एक्स स्क्वायर। देखिए माइनस तीन गुना दो एक्स स्क्वायर, तो माइनस तीन गुना दो माइनस छः और एक्स स्क्वायर, यानी माइनस छः एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, माइनस सात एक्स स्क्वायर को यहाँ पे उतार लेंगे, देखिए साथ में ही ऊपर से। अब इसके सामने लिखेंगे क्या गुना करके आ रहा था, माइनस तीन गुना दो माइनस छः एक्स स्क्वायर, तो इसके सामने यानी इसके नीचे लिखेंगे माइनस छः एक्स स्क्वायर, ठीक है। एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के सामने रहेगा, तो इसको भी हम यहाँ पे उतार लेंगे। अब इसको घटाना है तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो ये शून्य आ जाएगा दोनों, क्योंकि एक प्लस में एक माइनस में। अब देखिए इसको उतार लेंगे, माइनस अठारह एक्स का घात तीन को उतार लेंगे और ये प्लस में हो गया, प्लस छः एक्स का घात दो और माइनस सात एक्स का घात दो, तो एक माइनस में है एक प्लस में है, सात माइनस में है छः प्लस में है, तो घटाएंगे, सात में से छः गया एक, तो एक नहीं लिखते हैं, सिर्फ एक्स स्क्वायर लिख देंगे। अब बड़ा संख्या यहाँ पे छः से बड़ा सात है और बड़ा संख्या माइनस में है तो माइनस में होगा। अब देखिए इसको उतार लेंगे, माइनस सत्ताईस एक्स को यहाँ पे उतार लेंगे, माइनस सत्ताईस एक्स को उतार लेंगे यहाँ पे, ठीक है, ऊपर से माइनस सत्ताईस एक्स को यहाँ पे उतार लेंगे। अब क्या करना है, तो दो एक्स का घात दो से किसको लगाना है, माइनस अठारह एक्स का घात तीन को, तो दो नंबर अठारह होता है। देखिए दो एक्स का घात दो से इसको लगाना है, तो दो नंबर अठारह यानी ये माइनस में, तो माइनस नौ बार में लगेगा, तो माइनस नौ। अब यहाँ पे एक्स का घात दो है, यहाँ पे एक्स का घात तीन है, तो एक्स चाहिए यहाँ पे, तभी देखिए दो एक्स का घात दो को माइनस नौ एक्स से गुना करेंगे तो माइनस नौ दूना माइनस अठारह और एक्स का घात दो गुना एक्स, एक्स का घात तीन, तो आ गया है माइनस अट्ठारह एक्स का घात तीन। अब क्या करेंगे, तो माइनस नौ एक्स को माइनस तीन से गुना करेंगे, तो माइनस नौ गुना माइनस तीन, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और नौ तिया सत्ताईस यानी सत्ताईस एक्स, तो क्या आ गया प्लस सत्ताईस एक्स, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो गया है, तो यहाँ पे प्लस सत्ताईस एक्स लिख लेंगे। अब चिन्ह बदलेंगे, ठीक है, क्योंकि घटाना है तो माइनस है तो प्लस हो जाएगा, प्लस है तो माइनस, तो ये शून्य आ जाएगा क्योंकि एक माइनस में है एक प्लस में है। अब यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर को उतार देंगे। अब माइनस सत्ताईस एक्स माइनस सत्ताईस एक्स दोनों माइनस में है, देखिए माइनस सत्ताईस एक्स और इस ये चिन्ह से माइनस सत्ताईस एक्स हो गया, तो माइनस दोनों को जोड़ेंगे, दोनों माइनस में है तो जोड़ेंगे सत्ताईस सत्ताईस चौवन, दोनों माइनस में है तो चिन्ह भी माइनस का देंगे जोड़ करके, ठीक है, तो माइनस चौवन एक्स हो गया। अब यहाँ पे माइनस छः को उतार देंगे, देखिए ऊपर से इसको उतार देंगे माइनस छः को, ठीक है, तो ऊपर से माइनस छः को उतार देंगे यहाँ से। अब दो एक्स का घात दो से माइनस एक्स का घात दो को लगाएंगे तो कितना बार में लगेगा, तो दो एक्स का घात दो में एक बटा दो को गुना करेंगे, देखिए माइनस एक बटा दो को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो से दो कट जाएगा यानी माइनस एक्स स्क्वायर, तो हमें माइनस एक्स स्क्वायर लाना है और यहाँ पे है दो एक्स का घात दो, ठीक है, तो दो एक्स का घात दो में माइनस एक बटा दो गुना करेंगे तभी माइनस एक्स बटा दो आए, माइनस एक्स का घात दो आएगा, ठीक है, तो माइनस एक बटा दो से लगाएंगे क्योंकि दो से दो कट जाएगा और एक्स स्क्वायर गुना माइनस एक क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर।
तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस एक बटा दो। क्या लिखेंगे, माइनस एक बटा दो। तो दो एक्स का घात दो को माइनस एक बटा दो से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस एक्स का घात दो, ठीक है। और अब माइनस एक बटा दो को माइनस तीन से गुना करेंगे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, और तीन गुना एक तीन यानी तीन बटा दो हो जाएगा। देखिए तीन गुना एक तीन यानी तीन बटा दो और माइनस माइनस प्लस, तो तीन बटा दो को हम यहाँ पे लिख देंगे। कहाँ पे लिखेंगे, संख्या के नीचे लिखेंगे, तो माइनस तीन बटा दो। अब चिन्ह बदलेंगे तो ये हो जाएगा, घटाना है इसको तो माइनस हो जाएगा प्लस में, ये माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा, ये माइनस में है तो प्लस में हो जाएगा। अब देखिए माइनस चौवन एक्स को उतार देंगे, माइनस चौवन एक्स को उतार देंगे। अब माइनस छः और प्लस तीन बटा दो, देखिए माइनस छः ये है और ये चिन्ह बदल गया है यानी प्लस तीन बटा दो है, तो घटाएंगे क्योंकि छः माइनस में है, तो इसको हम इसमें देखिए रफ पेज में घटा लेते हैं, यानी छः में से तीन बटा दो को घटाना है, ठीक है, क्योंकि छः माइनस में है और तीन बटा दो प्लस में है, तो एक संख्या माइनस में है और एक संख्या प्लस में है, तो घटाएंगे तो कितना आ जाएगा। देखिए दो लघुत्तम लेंगे तो छः दूना बारह, बारह माइनस तीन यानी नौ बटा दो। माफ़ कीजिएगा यहाँ पे देखिए माइनस एक बटा दो है, ये माइनस में है और माइनस तीन है, तो दोनों मिलके माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी प्लस तीन बटा दो होगा गुना होके। देखिए माइनस तीन गुना माइनस एक बटा दो यानी माइनस तीन को माइनस एक बटा दो से गुना करेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तीन गुना एक तीन यानी तीन बटा दो आ जाएगा, प्लस में आएगा। तो हम यहाँ गलती से माइनस लिख दिए थे, देखिए इसको हम प्लस कर देते हैं, ये प्लस में आएगा तीन बटा दो, ठीक है। तो चिन्ह बदलेंगे क्योंकि घटाना है दोनों को, तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब देखिए माइनस एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर शून्य आ जाए, शून्य हो जाएगा, ठीक है, एक माइनस में है एक प्लस में है, तो शून्य हो जाएगा, इसलिए इसको काट देंगे, घटाएंगे तो शून्य आएगा। अब माइनस चौवन एक्स को उतार लेंगे। अब देखिए प्लस तीन बटा दो है तो माइनस हो गया, चिन्ह बदल गया, तो माइनस छः और माइनस तीन बटा दो। अब तीन बटा दो देखिए माइनस में हो गया क्योंकि चिन्ह बदल गया है, घटाना है इसको, तो ये माइनस में था तो प्लस में हो गया, ये प्लस में तीन बटा दो था तो माइनस में हो जाएगा। अब माइनस छः और माइनस तीन बटा दो, तो माइनस छः और माइनस तीन बटा दो यानी दोनों माइनस में तो जोड़ेंगे तो छः दूना बारह यानी माइनस बारह और माइनस तीन कितना आ जाएगा, माइनस पंद्रह बटा दो आ जाएगा। देखिए माइनस छः माइनस तीन बटा दो कितना आ जाएगा, तो माइनस छः और माइनस तीन बटा दो कितना आ जाएगा, माइनस पंद्रह बटा दो। तो हम यहाँ पे लिख देंगे माइनस पंद्रह बटा दो, यानी शेषफल हो गया माइनस चौवन एक्स। देखिए इसको उतार लेंगे यहाँ पे, तो माइनस चौवन एक्स माइनस पंद्रह बटा दो हो गया शेषफल। ठीक है, ये आ गया शेषफल। और भागफल कितना हो गया, तो भागफल हो गया तीन एक्स का घात तीन प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स माइनस एक बटा दो। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे भागफल बराबर तीन एक्स का घात तीन प्लस दो एक्स का घात दो माइनस नौ एक्स माइनस एक बटा दो कॉमा शेष बराबर माइनस चौवन एक्स माइनस पंद्रह बटा दो। ठीक है, शेष कितना आ गया, माइनस चौवन एक्स माइनस पंद्रह बटा दो, और भागफल हो गया तीन एक्स का घात तीन प्लस दो एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स माइनस एक बटा दो। तो इस तरह से भाग देंगे इसको।